Hello guys, welcome to another video of stock market. Friends, SunGarner Energies limited का जिस आईपीओ का आज लिस्टिंग होने जा रहा है, जो कि आज जानेंगे हम लोग उसका लिस्टिंग गेन कितना परसेंट का मिलेगा, कि कितना परसेंट की प्रॉफिट इस आईपीओ मिलेंगे जो अलॉटीज मतलब जिनको अलॉटमेंट हुआ था, और स्ट्रैटेजी आज के दिन क्या अपनाना चाहिए, इसमें आज एंट्री ले या फिर नहीं, सेल करे या फिर आज होल्ड करे, यहाँ पे इस सभी चीज़ों को डिस्कस करेंगे। और अगर होल्ड करना है तो कब तक होल्ड करना चाहिए। तो चलिए फ्रेंड्स, हम लोग इन सभी पॉइंट्स को डिस्कस करते हैं। तो गाइस, ये जो आईपीओ है अगर देखिएगा तो 31 अगस्त मतलब कि आज का डेट रखा गया है लिस्टिंग का, और आज के दिन ये एनएसई के एमर्ज प्लेटफॉर्म पर लिस्टेड किया जाएगा। इसका प्राइस बैंड रखा गया था एटी थ्री रुपीज़ पर शेयर की और इशू साइज था 5.31 करोड़ का। और होल्डिंग की बात करें तो 61.49% की प्रोमोटर की होल्डिंग देखने को मिल जाएगी और promoter mister Sumit Tiwari, Mrs Snigdha Tiwari इसके प्रोमोटर्स है। वहीं अगर हम बात करें जिसके डेट टू इक्विटी रेशियो का 1.32 का डेट इक्विटी रेशियो जो थोड़ा सा ज़्यादा देखने को मिला है। यहाँ पे कंपनी का ईपीएस है सिक्स पॉइंट थ्री फाइव रुपीज़ है, जो कि उतना कुछ खास नहीं है, और पीई रेशियो 13.07 टाइम्स का पीई रेशियो भी देखने को मिल रहा है। ऑब्जेक्टिव क्या है तो वर्किंग कैपिटल रिक्वायरमेंट को मीट करना चाहती है, general corporate purpose issue expenses को मीट करना चाहती है, जिसके लिए आईपीओ लाया गया है। वहीं अगर हम इसके जीएमपी की बात करें तो इस आईपीओ का जो जीएमपी अभी चल रहा है, अगर यहाँ देखिएगा तो इसका जीएमपी अराउंड 45 रुपीज़ का जीएमपी है, जिसके अकॉर्डिंग 54% की लिस्टिंग मिलने के चांसेस, मतलब कि जीएमपी के अकॉर्डिंग 54% की लिस्टिंग मिलने की उम्मीद है। लेकिन अगर आज के दिन मार्केट पॉजिटिव होता है गाइस तो इसमें 60 टू 65% की लिस्टिंग मिल सकती है मैक्सिमम, और अगर आज मार्केट निगेटिव में होता है गाइस तो इसमें आपको 50% की मिनिमम लिस्टिंग आपको मिल सकती है, मतलब कि इसमें एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग लिस्टिंग मिल सकता है। और इसका सबसे बड़ा रीजन है गाइस कंपनी के सब्सक्रिप्शन, जो कि देखिएगा तो अदर्स हो या रिटेल बहुत ही स्ट्रॉन्ग सब्सक्राइब हुआ था। अदर्स में 110 टाइम से ज़्यादा हुआ था, रिटेल में 192 टाइम से भी ज़्यादा हुआ था, टोटल 152 टाइम से भी ज़्यादा सब्सक्रिप्शन देखने को मिला था। तो अब इसमें क्या करना चाहिए, देखिए हम लोग इसके बारे में बिजनेस के बारे में कुछ मैं बात नहीं करूंगा, जो कि 2015 में इनकॉर्पोरेट किया गया था, जो कि solar inverters, online UPS systems और ईवी चार्जर्स, लीड एसिड बैटरीज का मैन्युफैक्चर करती है। यहाँ पे कंपनी ट्वेल्व वोल्ट एम वोल्ट्स और एम फोर्टी एम्पेयर आवर्स से लेकर twelve volts three hundred ampere hours तक का जो है सो रेंज में कैपेसिटीज का जो है सो लीड एसिड बैटरी का प्रोड्यूस करता है। और साथ में कंपनी जो सिंगल मतलब कि स्टार्ट किया था डिज़ाइन इंजीनियरिंग और सोलर ईपीसी कंपनी स्टार्ट किया था, और बाद में इसको डाइवर्सिफाई किया गया है, जिसमें कंपनी पावर इलेक्ट्रॉनिक्स और एनर्जी स्टोरेज प्रोडक्ट्स का भी मैन्युफैक्चर करने लगी है। यहाँ पे कंपनी जो है सो डब्ल्यू एम आई कोड ऑब्टेन किया जाता है ईवी व्हीकल्स का मैन्युफैक्चरिंग के लिए, जो कि कंपनी ऑब्टेन कर चुका है और अभी ये प्रोटोटाइप स्टेज में है और फुल स्केल मैन्युफैक्चरिंग में जो है सो अवेट कर रही है ईवी व्हीकल्स के लिए। यहाँ पे sungarner की जो मेन क्लाइंटेल लगाई ये हरियाणा, यूपी, राजस्थान, असम से आते हैं। 6 सर्विस सेंटर्स इसके हैं इंडिया में, दिल्ली, यूपी, हरियाणा, बिहार, असम और बंगाल में। और कंपनी भी जो है सो अपने प्रो फुटप्रिंट के द्वारा कंपनी जो एक्सपैंड करने का भी प्रोसेस कर रही है, जिसमें कंपनी अराउंड 2025 तक इंडिया के अंदर जितने भी मेजर डिस्ट्रिक्ट्स है गाइस उनको कवर करेगी, लगभग 500 फ्रेंचाइजी को अपॉइंट करके, मतलब कि एडिशनल 500 फ्रेंचाइजी को अपॉइंट करेगी, जिससे फुटप्रिंट को एक्सपैंड करेगा और ये इंडिया के मेजर डिस्ट्रिक्ट्स को जो है कवर करेगी 2025 तक। और अपना एक्सपोर्ट भी चालू किया था कंपनी लास्ट टू ईयर्स में, और लगभग जो नाइजीरिया, लेबानॉन, नेपाल, दुबई और भूटान जैसे कंट्रीज़ में भी कंपनी जैसे अपने प्रोडक्ट्स को एक्सपोर्ट कर चुकी है। फिनेंशियल्स की अगर बात करेगा इस, तो यहाँ पे 21 में रेवेन्यू था 5.3 करोड़ का, प्रॉफिट था 15.7 लैक्स का। 22 में 7.9 करोड़ का रेवेन्यू था, प्रॉफिट था 57 लैक्स का। 23 में 17.6 करोड़ का रेवेन्यू था, प्रॉफिट था 74 लैक्स का। तो गाइस यहाँ पे कंपनी का फिनेंशियल ईयर जो है परफॉर्मेंस जो है, फिनेंशियल परफॉर्मेंस बहुत ही स्ट्रॉन्ग ग्रोथ देखने को मिल रहा है, चाहे वो टॉप लाइन हो या bottom line, every financial company में अच्छी ग्रोथ देखने को मिला है ओवरऑल। लेकिन यहाँ पे एक प्रॉब्लम ये कि बहुत ही हाईली कॉम्पिटिटिव और फ्रैगमेंट सेगमेंट में इसका बिजनेस चल रहा है, उसके कॉम्पिटिटर बहुत सारे हैं। अगर हम इसके कुछ पॉइंट्स को डिस्कस करेंगे तो एक्सपीरियंस मैनेजमेंट टीम है, क्वालिटी अश्योर कर रही है और स्टैंडर्ड्स भी दे रहा है, कॉर्डियल रिलेशनशिप बना के रखा है सप्लायर्स के साथ। लेकिन रिस्क भी है। रिस्क क्या है कि कोई भी लॉन्ग टर्म कॉन्ट्रैक्ट नहीं किया सप्लायर्स के साथ, जिसके वजह से रॉ मटेरियल्स के लिए फ्यूचर में अनअवेलेबिलिटी का जो है सो प्रॉब्लम हो सकती है, इसके वजह से इसके बिजनेस ऑपरेशन को अफेक्ट कर सकता है। प्रेजेंट प्रमोटर्स जो है ना कंपनी का, ये भी फर्स्ट जनरेशन एंटरप्रेनर्स है, मतलब कि उतना ज़्यादा एक्सपीरियंस नहीं है जो इसके प्रमोटर है, प्रेजेंट प्रमोटर जो भी चल रहे हैं वो फर्स्ट जनरेशन के है। कंपनी वॉज यहाँ पे कंपनी जो है सो फुल पोटेंशियल और यूटिलाइज होता है ना फुल कैपेसिटी का प्रोडक्शन और मैन्युफैक्चरिंग और ऑफ प्रोडक्ट्स में, जो प्रोडक्ट्स का प्रोडक्शन और मैन्युफैक्चरिंग के लिए जो फुल कैपेसिटी का जो यूटिलाइजेशन होता है करना होता है और फुल पोटेंशियल चाहिए होता है इस काम के लिए, वो अनेबल हो चुका है, नहीं कर पा रही है। प्लस नेगेटिव कैश फ्लो देखने को मिला ऑपरेटिंग एक्टिविटी से, इन्वेस्टिंग से और फिनांसिंग एक्टिविटी से करंट और पास्ट ईयर्स में, जो कि मैं आपको आगे इसके फिनेंशियल्स में बताऊंगा जब इसके फंडामेंटल्स पर चलूँगा। देखिए यहाँ पे हम लोग पहले बात करेंगे आर ओ सी ई, तो 26.4% का बहुत ही स्ट्रॉन्ग दे रहा है, आर ओ ई 31% का है जो कि बहुत ही स्ट्रॉन्ग। इंडस्ट्री पी 40.8 का, जबकि इंडस्ट्री पी से के कंपैरिजन में 17 टाइम्स का इसके पी रेशियो देखने को मिल रहा है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन 7.27% का है, जो कि ठीक ठाक है, उतना कुछ खास नहीं है। अगर हम इसके प्रॉस की बात करें तो कंपनी लास्ट थ्री इयर्स में आर ओ ई भी अपना बहुत ही अच्छा ट्रैक रिकॉर्ड बनाया है 32.3% का। वहीं अगर हम इसके कंपनी को और अदर कंपनी से कंपेयर करेंगे तो बहुत सारे इसके।